नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हो सकता है कि रिसेंटली आपने ये आर्टिकल देखे हो बाय द हिंदू और द इकोनॉमिक टाइम्स। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है कि पाकिस्तान ने वन बिलियन डॉलर रेज किए हैं islamic bond इशू करके एक रिकॉर्ड इंटरेस्ट रेट के साथ। मैं बता रहा हूँ जो शर्तें यहाँ पर आप पढ़ोगे, इन शर्तों के बारे में, इंटरेस्ट रेट के बारे में पढ़ोगे, साफ साफ लग रहा है पाकिस्तान ने अपनी इकोनॉमिक हिस्ट्री का सबसे बड़ा ब्लंडर यहाँ पर किया है ये बॉन्ड्स इशू करके। क्योंकि यहाँ पे होगा क्या कि पाकिस्तान ना सिर्फ सात साल तक जो ये बहुत ज़्यादा हाई इंटरेस्ट रेट है ऑलमोस्ट एट परसेंट का ये पे करेगा वन बिलियन डॉलर्स के बदले, इन्होंने अपना एक जो मोटरवे एसेट है ये भी गिरवी रख दिया है। यहाँ पर आप देख पाओगे पाकिस्तान का जो न्यूज़ आउटलेट है यही क्लेम कर रहा है कि sukuk bond जो इशू कर दिए गए हैं इसमें एक पोर्शन जो है मोटरवे एम वन का, कई जगह एम वन लिखा है, कई जगह एम टू लिखा है। बेसिकली इनका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मोटरवे है लाहौर में, इसको भी इन्होंने यहाँ पे रख दिया है गिरवी। अब इसके कंपैरिजन में मैं वैसे आपको बता रहा हूँ, कुछ महीने पहले न्यूज़ आई थी दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में कि पाकिस्तान को तीन बिलियन डॉलर का लोन मिला है फ्रॉम सऊदी अरेबिया। इसका इंटरेस्ट रेट था चार परसेंट। एक्चुअली आप देखोगे कंट्रीज यूजुअली मैक्सिमम से मैक्सिमम छः परसेंट से ऊपर इंटरेस्ट रेट पे करती नहीं है, क्योंकि देखो जब आप एक कंट्री को लोन दे रहे हो, एक सरकार को लोन देते हो, कहीं ना कहीं श्योरिटी आती है, गवर्नमेंट है, वहाँ पे पीएम बैठा है, सरकारी बाबू हैं, बहुत सारे मिनिस्ट्रीज हैं, उनके पास एसेट्स हैं, एक लेवल की श्योरिटी होती है। आठ परसेंट के इंटरेस्ट रेट पर लोन आप और मैं भी ना ले एज इंडिविजुअल्स, आपको भी लोन के ऑफर आते होंगे, वो भी कहते होंगे कि इंटरेस्ट रेट काफ़ी कम हो गया, सेवन परसेंट सिक्स परसेंट के आसपास होगा। एक कंट्री की गवर्नमेंट एट परसेंट का इंटरेस्ट रेट यहाँ पर दे रही है, इट इज़ ट्रूली शॉकिंग। और वो भी अपना एक एसेट, अपना एक मोटरवे गिरवी रखकर। इसलिए ऐसे आर्टिकल्स यहाँ पे पब्लिश हो रहे हैं कि वन बिलियन डॉलर रेज तो किए हैं but at record interest rate. और इसको कहा जा रहा है पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे महंगा बॉन्ड, सबसे खराब सौदा भी इसको कहा जा रहा है पाकिस्तान की हिस्ट्री का। डिस्कस करेंगे इसको, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है कि जो करेंसी नोट और कॉइन्स होते हैं इनको हम क्या कहते हैं? Option A fiat money, option B legal tender, option C fiat money, या फिर option D both B and C are correct. Comment section में करिए उत्तर, सही आंसर आपको दूंगा मैं वीडियो के एंड में। ना पुरानी वीडियोस में मैं आपको काफी बार बता चुका हूं कि कंट्रीज बॉन्ड इशू करती है और बॉन्ड इशू करके कंट्रीज पैसा उठाती है, उधार लेती है कंट्रीज पैसा। और ये हर देश करता है, चाइना, यूएस, जापान, दुनिया भर का हर देश करता है। मगर ट्रिक ये होती है कि आप कितना पैसा उठाते हो बॉन्ड से कम इंटरेस्ट रेट पर। अमेरिका अगर बॉन्ड से पैसा उठाता है तो उठाता है टू पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास पर, मगर यहाँ पे आप देख सकते हैं अब पाकिस्तान ने क्या किया, खूब कोशिशें करी, आईएमएफ से बातचीत करी और कंट्री से बातचीत करी, इनको 2-3 बिलियन एक्स्ट्रा चाहिए अपने फॉरेक्स रिजर्व में ताकि आने वाले कुछ सालों में जो पेमेंट ही करनी है पुराने कर्जों की ये लोग कर पाएँ। तो जब हर जगह से कुछ इनको जवाब मिला नहीं, चाइना ने भी एक बार को हाथ खड़े कर दिए, तब इन्होंने डिसाइड किया कि चलो खुद के बॉन्ड इशू करते हैं, इंटरनेशनल मार्केट में जाते हैं, बोलते हैं हमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एक बिलियन डॉलर चाहिए, कितने का इंटरेस्ट रेट तुम चार्ज करोगे। आवाज़ वहाँ से आई आठ परसेंट सात परसेंट, घूम फिर के यहाँ पे बात बनी है seven point nine five percent पर, वो भी आप कह लीजिए आठ परसेंट का ही इंटरेस्ट रेट हो गया। तो सेवन ईयर्स के लिए ये जो वन बिलियन डॉलर्स हैं ये मिल जाएंगे पाकिस्तान को, और ये सब किया जा रहा है एक islamic bond के अंदर। देखो इंडिया काफ़ी बार जब बॉन्ड इशू करता है तो हम कहते हैं कि ये बॉन्ड है इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, ये बॉन्ड है आईटी सेक्टर के लिए, मगर पाकिस्तान ने ये जो बॉन्ड है sukuk bond, ये इशू भी रिलीजन के नाम पे किया था। ऑलमोस्ट आप कह लीजिए इसमें एक रिलीजियस अपील सी भी है कि जो फेलो मुस्लिम इन्वेस्टर्स हैं वो यहाँ पर पैसा उधार देंगे पाकिस्तान को। मगर मैं यही कहूँगा किसी ने तरस नहीं दिखाया, किसी ने यहाँ पे आप कह लीजिए एक वो कहते हैं ना रिलीजन के नाम पर जो ये थोड़ा बहुत सिंपैथी गेन करने की कोशिश कर रहे थे, उसके हिसाब से किसी भी इन्वेस्टर ने एक परसेंट का भी यहाँ पर तरस नहीं दिखाया है। बिल्कुल मार्केट के हिसाब से जो कट थ्रोट इंटरेस्ट रेट है उसके हिसाब से इनको पकड़ा दिया है लोन। और पाकिस्तान के जो जर्नलिस्ट है वो ये कह रहे हैं कि जब इमरान खान की पार्टी ऑपोजिशन में थी तब ये बढ़ चढ़ के विरोध करते रहे sukuk bond का कि sukuk bond कंट्री के लिए एक शेम की बात है, sukuk bond से कंट्री के जो assets हैं ये गिरवी में चले जाएंगे, we will not mortgage country assets to obtain loans, ये कहा था इमरान खान ने। मगर अब आपके सामने इलेक्शन 2023 में इनके सामने आ चुके हैं, sukuk bond भी यहाँ पे इनको इशू करने पड़े सिर्फ वन बिलियन डॉलर रेस करने के लिए। और अभी तो देखिए शुरुआत है, पॉसिबिलिटी है कि पाकिस्तान अपने बहुत सारे जो नेशनल assets हैं, जो इनके ब्रिज हैं, जो इनके जो भी मोटरवे है, उसको गिरवी रख दिया। अब यहाँ पे आप कहोगे मोटरवे सड़क है, पाकिस्तान में सड़क है, उसको गिरवी रखकर ये लोन कैसे ले सकते हैं? देखो मोटरवे जो इनका है वहाँ पे टोल कलेक्ट करते हैं ना, ये आपने मोटरवे बना दिया। फॉर एग्जांपल जो ये इन्होंने गिरवी रखा है इस बार, ये मोटरवे बना था 1992 के आसपास, आज भी पाकिस्तानी उसको यूज़ कर रहे हैं, इनकी जो भी वहाँ पे इंडस्ट्रीज हैं, ट्रक्स वगैरह, आम आदमी वो मोटरवे यूज़ कर रहे हैं, और जब भी यूज़ करते हैं टोल पे करते हैं, सरकार को पैसा ही आता है वहाँ से। तो पाकिस्तान को यहाँ पर यह बोलना पड़ा कि अगर ये वन बिलियन डॉलर हम वापस ना कर पाए तो जिन इन्वेस्टर्स ने हमको यहाँ पर पैसा उधार दिया था उनके नाम पर हो जाएगा कंट्री का ये मोटरवे। आप सोच कर देखिए कितनी अजीब बात है। और ऐसा नहीं है कि जो ये वन बिलियन डॉलर है इससे कोई एडिशनल मोटरवे बनेगा, देश में लगेगा पैसा, नहीं। जो पुराने कर्जे हैं उनकी बस सर्विसिंग होगी, डेट सर्विसिंग होगी। और ऑलरेडी मैंने आपको बताया था ये अब एक ऐसा टाइम चल रहा है दुनिया में, ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए, इंडिया के लिए, हर कंट्री के लिए। आने वाले कुछ सालों में पाकिस्तान, इंडिया, यूएस, दुनिया भर की कंट्रीज को बिलियंस ऑफ डॉलर्स का जो ये लोन है ये चुकाना होगा। पुराने जो बॉन्ड्स इशू किए थे 2012 में, 13 में मैच्योर हो गए हैं, उनकी पेमेंट्स करनी है, नए बॉन्ड्स इशू किए जाएंगे। मगर आप देखिएगा इंडिया जब बॉन्ड इशू करेगा हमको जो इंटरेस्ट रेट पे करना होगा बहुत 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 ज़्यादा कम होगा, क्योंकि पाकिस्तान के कंपैरेटिवली इंडियन गवर्नमेंट को ज़रा स्टेबल माना जाता है। अब फॉर एग्जांपल जो पाकिस्तान के sukuk bond जिन्होंने इशू कर दिए हैं, इनको मूडीज़ ने, अमेरिका की एक रेटिंग एजेंसी है मूडीज़, ये रेटिंग देती है बॉन्ड को कि हमारे हिसाब से ये बॉन्ड इतना अच्छा है, इतना ख़राब है। तो मूडीज़ ने रेटिंग दी है पाकिस्तान के sukuk bond को बी थ्री, और बी थ्री भी तब जब ये दे रहे हैं मोटरवे गिरवी। बी थ्री का क्या मतलब होता है ये मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख पाओगे ये है मूडीज़ का रेटिंग स्केल। इस रेटिंग स्केल के हिसाब से मूडी ये कहता है कि एक बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या फिर ये जंक बॉन्ड है। अब पाकिस्तान का आप अगर देखो तो ये आता है नॉन इन्वेस्टमेंट ग्रेड में, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया था पाकिस्तान के बॉन्ड को जो ये रेटिंग दी इन्होंने यहाँ पर, ये दी है बी थ्री। यहाँ पर आप देख पाओगे ये है बी थ्री, काफ़ी ज़्यादा नीचे को आता है नॉन इन्वेस्टमेंट ग्रेड में। मूडीज बेसिकली ये कहता है यहाँ पर अपने इन्वेस्टर्स को कि ये बॉन्ड मत ले लेना, तुम एक बिलियन डॉलर दे तो रहे हो मगर घूम फिर के कोई बड़ी बात नहीं है, मजबूरी में ये अपना जो मोटरवे है ये पकड़ा देंगे, फिर खेलते रहना, टोल आएगा उससे, आराम आराम से कई सालों में आपको बिलियन डॉलर बराबर होंगे अपने। तो रिस्क आज भी वो इन्वेस्टर ही उठा रहे हैं जो पाकिस्तान को इतने हैवी इंटरेस्ट रेट पर ही लोन दे रहे हैं। इंडिया के जो बॉन्ड इशू करेगी सरकार वो आप देखोगे वो होंगे इन्वेस्टमेंट ग्रेड में, चाहे एक बार को B double A three, B double A two के आसपास भी क्यों ना हो। तो जब आप इन्वेस्टमेंट ग्रेड बॉन्ड इशू करते हो तब आपको बहुत ही ज़रा कम इंटरेस्ट रेट पे करना होता है और कुछ भी गिरवी रखने की आवश्यकता नहीं होती। अब मुझे पता है आप लोग जो रेगुलर बेसिस पर current affairs की जो वीडियो है, जियो पॉलिटिक्स की वीडियो है, फॉलो करते हैं, आप यहाँ पे पूछ सकते हैं क्वेश्चन। मगर जो आपने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया कि सऊदी अरेबिया ने तीन बिलियन डॉलर इनको दिए उधार में चार परसेंट के इंटरेस्ट रेट पर, उसका क्या हो गया? वो पैसा भी तो इनके पास होगा। देखो उसमें से तीन बिलियन में से दो बिलियन ये कर चुके हैं कंज्यूम। एक्चुअली पाकिस्तान की प्रॉब्लम यही है, डेट जब बहुत सारा हो जाता है आपको लगातार डेट सर्विसिंग करनी होती है, इंटरेस्ट की पेमेंट्स करनी होती है, तो जो पैसा आप उठाते हो वो कब आपके हाथ से निकल जाता है आपको पता भी नहीं लगता। तो यहाँ पर भी यही हुआ है, सऊदी अरेबिया का जो चार परसेंट वाला पैसा था ये भी एक तिहाई जा चुका है, आखिरी का बिलियन बचा हुआ है, तो इसलिए इनको मजबूरी में ये sukuk bond इशू करने पड़े। हालांकि यहाँ पे मैं ये ऐड कर दूं कि पाकिस्तान को ये उम्मीद है कि चाइना को इनको जो लोन देने हैं वहाँ पे इनको कुछ ना कुछ डेट रिलीफ मिलेगा, उम्मीद इनको है। हालांकि अभी तक कुछ पेपर पे ऐसा डिस्कस हुआ नहीं है, ना कुछ ऑफिशियली बात बोली है, मगर पाकिस्तान का मीडिया काफ़ी बार क्लेम कर रहा है कि चाइना से इमरान खान ने बात करी है और बहुत ही बड़े स्केल पर इनको एटलीस्ट जो चाइनीज़ लोन है, जो इनका सारा कर्जा नहीं है मगर फिर भी एक काफ़ी बड़ा सम इनका चाइनीज़ लोन से आता है, वहाँ पे इनको कुछ रिलीफ मिल जाएगा, वहाँ पे इकट्ठा पेमेंट इतनी सारी इनको नहीं करनी होगी। वो देखते हैं वहाँ पे चाइना क्या करता है। ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू पर कि करेंसी नोट्स और कॉइन्स को क्या कहा जाता है। देखो फ्लैट मनी तो कहते नहीं है, बाकी लीगल टेंडर कहते हैं और फियाट मनी भी कहते हैं, तो इसलिए हमारा आंसर हो गया both B and C are correct.
और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि रिपब्लिक डे सेल चल रही है Unacademy की, एक बहुत ही स्पेशल ऑफर है। सीधा जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेंगे लिंक यूपीएससी एसएससी बैंक के, जो भी कोर्स यहाँ पे आपको परचेज करना है आप परचेज कर सकते हैं। मगर आप अगर मान लो यहाँ पे परचेज करते हैं बारह महीने का कोर्स तो आपको एडिशनल छः महीने फ्री मिलेंगे इन योर परचेज। तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ट्वेल्व मंथ एटीन मंथ का कोर्स, जितने महीने का भी आप कोर्स परचेज करते हैं छः महीने आपको एक्स्ट्रा फ्री मिलेंगे। एक साल का कोर्स अपने आप डेढ़ साल में कन्वर्ट हो जाएगा। वैलिडिटी बहुत ज़्यादा आपको मिल रही है यहाँ पर, और जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये भी पे करने की आपको आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पर यूज़ करो P D ten and the prices will fall. So use the code P D ten and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.